नमस्कार दोस्तों, अभी तीन चार दिन पहले मैंने आपको बताया था कि रशिया के मॉस्को शहर में बहुत बड़ी टेररिस्ट अटैक को कंडक्ट किया गया है, जहां पर बताया जा रहा है कि 133 से भी ज़्यादा लोगों की वहां पर डेथ हो गई है। और इस पूरे टेररिस्ट अटैक की जिम्मेदारी जो है वो ISIS के खुरासन यूनिट ने ली है, जो कि अफगानिस्तान में बेस्ड है। अब इस टेररिस्ट अटैक के बाद से आज की डेट तक में बहुत सारे इसमें अपडेट्स आए हैं, जहां पर सबसे पहले जो रशिया के प्रेसिडेंट vladimir putin ने सीधा सीधा इसमें यूक्रेन को जिम्मेदार ठहराया कि कहीं ना कहीं इसमें यूक्रेन का बहुत बड़ा हाथ है। बाद में उन्होंने खुद को बैक किया, खुद को करेक्ट किया, कहा कि नहीं नहीं, ये जो पूरी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है ISIS, ये जो रेडिकल इस्लाम है, इन्होंने ये पूरा अटैक किया है रशिया के मॉस्को शहर में। दूसरी तरफ इसमें बहुत बड़े बड़े जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स नेटो और यूएसए को जोड़ करके देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं यूएसए और नेटो का बहुत बड़ा हाथ है जो टेररिस्ट अटैक रशिया के ऊपर हुआ है इसमें। अब यहाँ पे यही समझने वाली बात है कि जो vladimir putin ने कहा कि जो radical muslims हैं वो बहुत ज़्यादा हेट करते हैं रशिया से और इसलिए ये टेररिस्ट अटैक आपको देखने को मिला। तो ये समझने वाली बात है कि एक्चुअल में ये जो radical muslims हैं ये रशिया से इतना ज़्यादा हेट क्यों करते हैं, ये समझने वाली बात है। दूसरा, इसमें नेटो और यूएसए का क्या एंगल है, ये भी बहुत अच्छी समझने वाली बात है। और जब जब ये सारे डॉट्स को आप कनेक्ट करोगे ना, तब आपको एक्चुअल में रशिया के अंदर चल क्या रहा है ये समझ में आएगा इस वीडियो के बाद। देखो, सबसे पहले कहानी स्टार्ट कहां से होती है और नेटो कहां से बीच में आता है। सबसे पहले नेटो इसलिए बीच में आता है जब बताया गया कि ये जो ISIS के गनमैन थे, जो जिन्होंने रशिया में मॉस्को में ये टेरर अटैक कंडक्ट किया, ये लोग एक बार टर्की में भी विजिट किए थे और ये खुद टर्की के ऑफिशियल्स ने ये बात कंफर्म की है। बट उन्होंने इसमें ये बताया है कि जो टर्की में इनका विजिट था ये बहुत छोटा विजिट था और इनका पर्पस ये था कि ये अपना जो रशियंस जो मॉस्को में रह रहे थे उसका जो रेसिडेंट परमिट होता है उसको एक्सटेंड करवाने के लिए टर्की में आए हुए थे, लेकिन इनका किसी भी तरीके से कोई रेडिकलाइजेशन टर्की के अंडर में नहीं किया गया है। अब यहां से इंटरेस्टिंगली जब ये जो टेररिस्ट थे ये लोग टर्की विजिट करते हैं, टर्की एक नेटो मेंबर है और इसी वजह से आपको पता है कि रशिया और नेटो की एनिमिटी इस टाइम पर कितनी ज़्यादा बढ़ी हुई है। और तब जब ये टेररिस्ट नेटो के किसी कंट्री में जाते हैं तो ये ऑब्वियस सी बात है कि इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया जाएगा और इस चीज़ को बहुत सारी घटनाओं से जोड़ करके भी देखा जाएगा। हालांकि टर्की ने अपने आप को क्लियर कर दिया कि सब हमारा इसमें कोई लेना देना नहीं है, लेकिन vladimir putin ने बार बार इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया है कि कहीं ना कहीं नेटो ने हेल्प किया है इन टेररिस्ट्स की। कैसे हेल्प किया है, आइए समझते हैं vladimir putin के भी तर्क को, खुद का भी तर्क निकालते हैं और जो जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स का तर्क है उसको भी हम समझने की कोशिश करते हैं। देखो, सबसे पहले आप समझना कि एक्चुअल में जो radical muslims हैं उनको प्रॉब्लम क्या है रशिया से, जबकि वो इतनी बड़ी मात्रा में रशिया में रहते हैं। देखो, सबसे पहले ये प्रॉब्लम शुरू होती है बोल्शेविक रेवोल्यूशन के टाइम से। बोल्शेविक रेवोल्यूशन में आपको पता था कि जब बोल्शेविक रेवोल्यूशन होता है उसमें लेनिन बहुत बड़े लीडर बन करके उभर के आते हैं सामने, और लेनिन जब आते हैं और लीडर बनते हैं तो उन्होंने क्या किया कि जितने बड़ी मात्रा में जो मुस्लिम्स थे, जो कि उस टाइम पर सेंट्रल एशिया में रहते थे, ये मुस्लिम्स को जार एम्पायर ने यानी कि रशियन एम्पायर में बहुत ज़्यादा दबाया गया था। तो लेनिन ने उन मुस्लिम्स को यूज़ किया एक तरीके से इस पूरे बोल्शेविक रेवोल्यूशन में, उनको इन्वाइट किया कि आप आइए हमारे साथ और आप हमारे साथ आ करके जो आपके साथ जो आपका ऑपरेशन किया गया है रशियन एम्पायर द्वारा उसके अगेंस्ट में जार्स के अगेंस्ट लड़िए और इस पूरे रिवॉल्यूशन को ज्वाइन करिए जो कि बोल्शेविक रिवॉल्यूशन है। इसके बाद अगर ये रिवॉल्यूशन सक्सेसफुल होता है, हम पावर में आते हैं, तो हम आपके साथ जो ऑपरेशन हुआ है उसको ख़त्म कर देंगे, हम आपको आपके राइट्स देंगे, जो ऑटो जो ऑटोनॉमस आपको रीजन चाहिए, आपका जो सेंट्रल एशिया में बड़ा ऑटोनॉमस रीजन है आपका, वो आपको दिया जाएगा। इस तरीके से बहुत सारी प्रोमिसेस लेनिन ने कर दी थी मुस्लिम्स से। वहां पर मुस्लिम्स आते हैं, ज्वाइन होते हैं इस पूरे बोल्शेविक रिवॉल्यूशन में, और ये बोल्शेविक रिवॉल्यूशन सक्सेसफुल भी होता है। लेकिन मुस्लिम से जो प्रॉब्लम्स, जो प्रोमिसेस की गई थी इनिशियली लेनिन द्वारा, वो फुलफिल नहीं की गई। उसके बाद भी रिलेशंस जो देखो आप पूरे मतलब लेनिन के और मुस्लिम्स के, तो रिलेशन ठीक ठाक अच्छे थे। हालांकि कई सारे मुस्लिम्स का ऐसा मानना है कि पहले जब रशियन एम्पायर था तो उस टाइम पर मुस्लिम्स के पास काफ़ी सारे राइट्स थे, लेकिन जब यूएसएसआर का फॉर्मेशन होता है तो यूएसएसआर एक कम्युनिस्ट के तरीके से आता है और पूरे कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को आगे अपने एकदम प्रायोरिटी पर रखता है। ये जो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी थी इसने मुस्लिम्स का बहुत ज़्यादा नुकसान किया। मुस्लिम्स अपने रिलीजन को प्रोफेस नहीं कर सकते थे, बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी मुस्लिम्स के लिए। तो मेन प्रॉब्लम एक्चुअल में इनकी कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी थी और इसीलिए मुस्लिम्स कभी साइड नहीं हो पाए लेनिन के साथ, और लेनिन के प्रॉमिसेस जो थे वो भी फेक थे। पहली प्रॉब्लम तो यहाँ से शुरू हो गई। दूसरी प्रॉब्लम तब हुई जब वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर बड़ी मात्रा में मुस्लिम्स को यूज किया गया अपनी आर्मी में रशियंस द्वारा। जब स्टालिन यहाँ के प्रेसिडेंट हुआ करते थे, स्टालिन ने रशियन आर्मी में बहुत बड़ी मात्रा में मुस्लिम्स को इन्वॉल्व किया और वर्ल्ड वॉर टू में मुस्लिम्स लड़े भी। वहां से स्टालिन को पहली बार समझ में आया कि ये मुस्लिम्स जो हैं ये हमेशा ऑटोनॉमस रीजन मांगते हैं, ये अपनी पावर मांगते हैं, ये अपने राइट्स मांगते हैं, और ये एक बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन बन करके हो सकता है रशिया के अगेंस्ट में वर्ल्ड वॉर टू के बाद। तो उस चीज़ को सही करने के लिए स्टालिन ने क्या कदम उठाया कि स्टालिन ने बहुत बड़ी मात्रा में मुस्लिम्स को एक्सटर्मिनेट कर दिया काउकस रीजन में, और यहाँ काउकस रीजन और प्रेजेंटली जो सेंट्रल एशिया का रीजन है वहां पर इनको एक्सटर्मिनेट कर दिया। और सिर्फ बताया ऐसा जाता है कि 20 मिलियन से भी ज़्यादा मुस्लिम्स को वहां पर मार दिया गया था। और उसके बाद से ये एक बहुत बड़ा कारण बन गया हेट्रेड का, जो कि मुस्लिम्स और रशियंस के बीच में हो गया। नाउ इसके बाद जैसे ही आपको पता है कि 1991 के अंदर में यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ था, और यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन के बाद इन मुस्लिम्स ने खुद को रीग्रुप करा और बहुत बड़ी मात्रा में चेचन्स के साथ मिले। और फिर जो काउकस वॉर हुआ उसमें आपको पता है कि रशिया की डिफीट हो गई थी और 1994 में ये पूरा वॉर हुआ था जब रशियन एम्पायर यानी कि यूएसएसआर जब डिसइंटीग्रेट हुआ और रशिया बहुत वीक हो चुका था। उसके बाद से तब से ही रशियंस और इन मुस्लिम्स में काफी ज्यादा एनिमिटी चली आ रही है।
अब इस पीरियड के बाद क्या हुआ कि हालांकि जब आप सेंट्रल एशिया जो है कंट्रीज जो है पांचों आज़ाद हो गई थी, बड़ी मात्रा में वहाँ मुस्लिम पॉपुलेशन रहती थी, लेकिन आज़ादी के बाद भी जो वहाँ पर स्ट्रॉन्ग होल्ड था वो रशिया का ही था। और आप देखो जितने भी लीडर खड़े किए इन्होंने, ताजिकिस्तान में खड़ा किया, किर्गिस्तान में खड़ा किया, सारे ऑटोक्रेटिक लीडर थे, एक तरीके से डिक्टेटरशिप ही चल रही थी, जिस डिक्टेटर्स को रशिया पाल रहा था और उनको पूरी पावर दे रहा था। तो यहाँ की जो बड़ी मात्रा में मुस्लिम पॉपुलेशन है वो खुद को सर्वाइव करने के लिए, और क्योंकि सेंट्रल एशियन कंट्रीज आपस में ही बहुत ज़्यादा लड़ती थी, तो खुद को सर्वाइव करने के लिए बड़ी मात्रा में सेंट्रल एशियंस जो हैं उन्होंने रशिया में पलायन किया। अब ठीक आप इसको कंपेयर कर लो इंडिया से, जब इंडिया में बांग्लादेश से लोग आते हैं, म्यांमार से लोग आते हैं, तो क्या म्यांमार से रोहिंग्या मुस्लिम्स आते हैं, तो क्या आप उनको वेलकम करते हो क्या? क्या हम उनको इन्वाइट करते हैं क्या? क्या वो हमारे रिसोर्सेज हम उनको प्रोवाइड करते हैं क्या? ऑब्वियसली एक एनिमिटी होती है, एक थोड़ा सा रिफ्ट होता है, एक रेजिस्टेंस होता है उनकी तरफ कि ये बाहर के देश से आए हुए हैं और ये हमारे रिसोर्सेज को यूज़ कर रहे हैं, एक वो वाली फीलिंग होती है। सेम फीलिंग रशियंस के भी अंदर थी। ये पूरी मतलब आपको मैं ग्राउंड लेवल की चीज़ बता रहा हूँ जहाँ पर रशिया की पब्लिक क्या फील करती है वो चीज़ है। तो रशिया की पब्लिक जो है ऑल मतलब पांच में से हर एक रशियन जो है वो कहीं ना कहीं बाहर से सेंट्रल एशिया से आए हुए मुस्लिम्स को बहुत ज़्यादा हेट करती है। तो वहाँ से एक हेटरेड की पूरी इनकी हिस्ट्री चली आ रही है और ये हेटरेड धीरे धीरे विद टाइम बहुत ज़्यादा बढ़ती चली गई रशिया के अंदर में। और मुस्लिम्स बड़ी मात्रा में है रशिया में, तो इनके पास भी अपनी वॉइस है जो कि काफ़ी मुखर तरीके से सामने भी आती है। यहाँ से जो हेटरेड है ये बहुत ज़्यादा पनप गई। ये तो पहला रीज़न था। दूसरा रीज़न radical muslims का रशिया को हेट करने का ये था कि जब रशिया ने इन्वॉल्व किया था खुद को अफगानिस्तान के अंदर में और अपनी फोर्सेस को उतारे थे अफगानिस्तान के अंदर में, तो वहां पर रशियंस ने बहुत बड़ी मात्रा में अफगानी विलेजेस को बॉम्ब किया था। इसके बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज, बहुत सारी वीडियोस बनी हुई हैं। उनका बॉम्ब करने का रीज़न ये था अफगानी विलेजेस को कि यहाँ से जो गांव वाले हैं, यही बेसिकली जो मुजाहिदीन से जो लड़ रहे थे, जो आतंकवादी थे वहाँ पर, कि यही बहुत बड़ी मात्रा में इन गाँव वालों को सपोर्ट की वजह से ही टिक पाते हैं, क्योंकि ये लोग अटैक करते हैं और फिर जा करके गाँव वालों में मिल जाते हैं। उसकी वजह से इन्होंने इन पूरे विलेजेस पर अटैक किया था कि ये गांव वाले भाग जाएं, यहाँ से डिस्प्लेस हो जाएं, ताकि हम इजीली टारगेट कर पाए इन टेररिस्ट को। तो ये उनका रीज़न था और इसकी वजह से जो है radical muslims और ज़्यादा गुस्सा हो, क्योंकि बहुत सारे बॉम्ब्स इन्होंने मॉस्क पे गिरा दिए थे, बहुत सारे ऐसे रिलीजियस प्लेसेस पे इन्होंने बॉम्ब गिरा दिए थे। उस बॉम्बिंग की वजह से काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं। ये दो तीन कारण है जिसकी वजह से मुस्लिम्स जो हैं बहुत बड़ी मात्रा में रशियन से हेट करते हैं। अब इंटरेस्टिंगली इस पूरे मामले में क्या होता है, अफगानिस्तान के अंदर में आपको पता है कि रशियन ट्रूप्स वापस आ जाती हैं वहां से और उसके बाद यूएस ट्रूप्स वहां पर एंटर करती हैं। अब यूएस ट्रूप्स जब वहां पर एंटर करती हैं अफगानिस्तान के अंदर में, तो इनिशियली स्टार्टिंग में अफगानिस्तान में यूएस ट्रूप्स ने तालिबान के साथ हाथ मिला करके ISIS का जो ये पूरी जिम्मेदारी ली है, ISIS के खुरासान यूनिट ने इस पूरे अटैक की, उसके अगेंस्ट में यूएस ट्रूप्स मिल करके तालिबान के साथ लड़ रही थी।
और आप देखोगे इंटरेस्टिंगली पीरियड 2015 से 2020 का पीरियड आप चेक करना, इस पीरियड में ISIS का जो खुरासान यूनिट था उसने पूरी तरीके से अपने रेलेवेंस को लूज कर दिया था। सारे बड़े लीडर्स उनके मारे गए थे 2020 तक में, और सारे बड़े लीडर्स के मारे जाने के बाद भी जो इनका पूरा नेटवर्क था अफगानिस्तान के अंदर में या पूरी दुनिया के अंदर में वो टूट गया था, जो खुरासान यूनिट का नेटवर्क था। अब इंटरेस्टिंगली 2020 में क्या होता है आपको पता है, 2020 में दोहा डील होती है और दोहा डील में अचानक से ये साइन होता है कि जी हम यूएस ये बोलता है तालिबान से मिल करके दोहा दोहा में डील करते हैं कि हम अपने ट्रूप्स को अफगानिस्तान से वापस बुला लेंगे, आप एक गवर्नमेंट सेटअप कर लो अफगानिस्तान के अंदर में। और 2021 में आपको पता है कि यूएस ट्रूप्स वापस आ गए अफगानिस्तान से। अब 2021 में जैसे ही यूएस ट्रूप्स वापस जाती हैं अफगानिस्तान से, इंटरेस्टिंगली आप सारे डॉट्स को कनेक्ट करो तो आपको एक बहुत अच्छे कंक्लूजन पे पहुंचोगे। ठीक उसके बाद आप देखोगे कि 2022 में इसी ISIS के खे यूनिट ने के मिलिटेंट्स ने बहुत बड़ा अटैक कंडक्ट किया रशियन एम्बेसी के ऊपर में अफगानिस्तान के ऊपर। और उसके बाद ठीक इसी के बाद 2022 में ही इन्होंने यूएस के ट्रूप्स पर भी अटैक किया और ठीक 2024 में इन्होंने अटैक किया ईरान में। अब ये ईरान, रशिया, ये सारी कंट्रीज कौन सी हैं? ऑब्वियसली ये एंटी यूएस कंट्रीज हैं जो कि यूएसए की डोमिनेंस से लड़ाई लड़ रही हैं खुद का एक चेन बना करके। सारे अटैक्स वहां पर किए और सारे इन सारे अटैक्स के बारे में इंटरेस्टिंगली यूएस की सीक्रेट एजेंसीज को पता था और इन्होंने पहले ही इन्फॉर्म किया था, रशिया को भी इन्फॉर्म किया था, ईरान को भी इन्फॉर्म किया था। नाउ इसीलिए vladimir putin बार बार उनका तर्क यह है कि ये यूएस की सीक्रेट एजेंसीज हैं इनका बहुत अच्छा नेटवर्क है ISIS के खुरासान यूनिट के मिलिटेंट्स के साथ, because they were working in Afghanistan. ये उनके नेटवर्क को बहुत अच्छे से पहचानते हैं, समझते हैं, लेकिन दे आर वेरी रिलेक्टेंट कि ये यूएस की जो सीक्रेट एजेंसीज हैं बहुत रिलेक्टेंट है उस पूरे नेटवर्क को तोड़ने में, क्योंकि वो नेटवर्क कहीं ना कहीं इनके बहुत काम आता है और इनके लिए काम करता है एक तरीके से। और इसी चीज़ को लेकर के बार बार बड़े बड़े जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स ऐसा मान रहे हैं कि यूएसए का बहुत बड़ा इसमें हाथ है जो ये ISIS का खुरासान यूनिट दोबारा से एक्टिव हुआ है और ये लोग लगातार अटैक्स कंडक्ट कर रहे हैं 2021 के जस्ट बाद से जब यूएस की ट्रूप्स अफगानिस्तान से वापस आई हैं। सो नाउ आई होप आपको ये पूरा मामला समझ में आ गया होगा कि एक्चुअल में जियोपॉलिटिक्स के अंदर में एक दूसरे पर ये ब्लेम गेम चल क्यों रहा है, ये एनिमिटी कहाँ से शुरू होती है और कहाँ पर आकर के इसके डॉट्स कनेक्ट होते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you and have a nice day.